हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम बैक टो ओनलाइन एग्जाम्स टूटोरियल्स ट्राइंगल को आगे कंटिन्यू करते हैं और आज हम पढ़ेंगे राइट एंगल ट्राइंगल यानि की एक समकोंड तिर्बुज समकोंड तिर्बुज क्या होता है अगर एक ट्राइंगल के अंदर हम किसी एक एंगल को 90 डिगरी ले ले ठीक है इस ट्राइंगल में मैं इस वाले एंगल को 90 डिगरी ले रहा हूँ तो मैं इस ट्राइंगल को एक समकोंड तिर्बुज यानि की एक राइट अंगल ट्राइंगल कह सकता हूँ अगर इस side को मैं A मानता हूँ, इसको B, इसको C, तो ये A जो है इसका lump हो जाएगा, इसका perpendicular हो जाएगा, जिसकी length है A, ये B इसका base यानी की आदार हो जाएगा, जिसकी length है B, और ये जो C आपको line दिखाए दे रही है, ये इसकी hypotenuse यानी की current हो जाएगी, ठीक है, तो पिछल angle bisector दोनों के दोनों अंदर ही meet करेंगे, ठीक है, जहाँ पे angle bisectors meet करते हैं, वो मारा in central का आता है, और जहाँ पे हमारी सारी मात दिखाए यानी की medians meet करती है, वाँ पे हमारा centroid निकल का आता है, तो वे हमेशा इस triangle के अंदर ही meet करेंगे, तो मैं कह सकता हूँ कि in center और centroid ह हमेशा इसके अंदर ही होंगे लेकिन अगर मैं बात करूँ कि इसका सरक्म सेंटर और और और्थो सेंटर का होगा पहले और सेंटर को देखते हैं और से यहां पर आके मिल रहा है और सी से जो AB के उपर लंब आ रहा है वो भी पर आ के मिल रहा है ठीक है तो यानि कि मैं कह सकता हूं कि यह जो भी पोइंट है जहां पर मेरा 90 डिग्री अंगल बन रहा है यह इसका और तो सेंटर होगा ठीक है और यह कुशन पूछा भी जा चुका है कि एक राइट अंगल ट्राइ बिल्कुल मद्यविंदू पर होता है अगर DAC का मिड़ पॉइνट है ठीक है तो यह जो डी पॉइंट है यही इसका सरकम सेंटर है और अगर मैं DA को Estee radius मानके या फिर dc को मैं मानके एक circle draw करता हूँ यानि इसका circle circle draw करता हूँ तो वो इस तरीके से बनेगा जहां पर मेरा जो ac है इसका जो कर्ण है वो इस circle का diameter होगा या फिर ad और dc इसकी radius होगी इसके साथ हम एक चीज़ और निकाल सकते हैं कि यह d को अगर में बी से मिलाओं तो बीडी भी तो इसकी अगर यह आर है यह भी आर है यानि कि circum radius को मैं आर बोल रहा हूँ ठीक है तो परिवरत की तरह ज्या ठीक है यह परिवरत होगा यानि कि यह भी तो center से circumference पे मीट कर दिया है और यह साथ के साथ इस point से सामने वाली साइड के midpoint पे मिली हुई है यानि कि यह माद्दी का भी है ठीक है BD हमारी माद्दी का भी है यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि हाँ पे BD बराबर AD बराबर DC होगा और मुझे अगर यह माद्दी का निकालनी हो BD तो मैं सीधा का सीधा अपने hypotenuse का half करके इसको निकाल सकता हूँ इसके ओपर भी direct question पूछे जाते है ठीक है students इस चीज़ को एक बार verify भी कर लेते है सरकम radius का formula क्या होता है ABC जापर ABC हमारी triangle की तीन साइड है अपन 4 into del और del है area ठीक है अगर मैं यहाँ पर रखूँ ABC चार गुणा इस triangle का area कितना होगा half into A into B ठीक है half into perpendicular into base यनिकी मैं ऐसे लिख सकता हूँ और 4 से 2 से 4 कट जाएगा यहाँ पर 2 आ जाएगा इस AB से AB कट जाएगा तो मेरे पास बचेगा C upon 2 और यही बात मैं आपको कह रहा था कि जो circum radius होगी एक right angle triangle की वो hypotenuse का half होगा क्योंकि यहाँ पर जो हम C length मान रहे थे वो हम इस hypotenuse की मान रहे थे ठीक है यह चीज़तों निकल गी है हमारी circum radius अब अगर हमें निकल नहीं हो और in radius ठीक है in radius का formula क्या होता है डेल बाइस ठीक है जापे डेल है हमारा area और S है semi perimeter small r से मैं in radius को ले रहा हूँ capital r से मैंने circum radius लेती ठीक है अब यहाँ पर देखिए इसका area कितना होगा half into a into b और semi perimeter कितना होगा a plus b plus c by 2 इस 2 से यह 2 कटी है यानि कि एक formula तो मुझे यह मिल गए है आपे a b upon a plus b plus c इस formula का use करके भी हम in radius निकाल सकते हैं अगर हमें तीनों की तीनों side पता है इस formula थोड़ा और simplify करते हैं अगर मैं इसके conjugate की उपर नीचे multiply करूँ यानि कि इस plus वादे sign को मैं minus करके a plus b minus c a plus b minus c की उपर नीचे गुणा करता हूँ तो मुझे क्या मिलता है a b गुणा a plus b minus c upon अब देखिए अगर मैं इसको एक टरम मानता हूँ और इसको एक टरम मानता हूँ तो मुझे यहाँ पर क्या दिखाए दे रहा है a plus b into a minus b ठीक है इसको मैं एक टरम मानता हूँ और इसको एक टरम तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ a plus b into a minus b का formula क्या होता है a plus b गुणा a minus b इसका formula होता है a square minus b square ठीक है तो मैं इसको लिख सकता हूँ a plus b का whole square minus c का square ठीक है? लिख सकता हूँ और इसको अगर मैं अगर लिखूँ तो a b a plus b minus c नीचे इसका square अगर मैं खोल लूँ a square plus b square plus 2ab minus c square ठीक है? अब देखें a square plus b square को मैं c square लिख सकता हूँ पाइथागोरस थियोरम क्या कहती है कि लंब का square प्लस आदार का square बराबर होगा current का square यानि कि perpendicular square plus base square is equal to hypotenuse square ठीक है? तो a square plus b square को मैं c square लिख सकता हूँ और यहाँ पे c square आ जाएगा और यह minus का c square है यानि यह कट जाएगा ठीक है? और इस a b से यह वाला a b कट जाएगा और मेरे पास रह जाएगा a plus b minus c by 2 ठीक है? तो मेरे पास एक और भी simplified formula आ जाता है in radius का कि a plus b minus c by 2 जहाँ पे a मेरा लंब है, b आधार है और c मेरा current है यानि कि a perpendicular है, b base है और c hypotenuse है ठीक है? तो इस formula का use करके भी हम इस चीज़ को निकाल सकते है अगर आप से सिदागा सिदा question पूछ लिया जाए आपको तीनों की तीनों side पता हो एक right angle triangle की और आपको in radius निकालने के लिए बोला जाए तो आप इस formula का use करके बहुत ही असानी से चीज़ को निकाल सकते है ठीक है? और circum radius में तो आपको कुछ नहीं करना है सिर्फ आपको hypotenuse का आदा करना है ठीक है? अब अगर आप से पूछ लिया जाए कि एक right angle triangle के अंदर in radius और circum radius के बीच में क्या relation होता है तो आप देखिए इन radius हमने निकाली इसकी a plus b minus c by 2 ठीक है? अगर इसको थोड़ा खोल के लिकूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ a plus b by 2 minus c by 2 ठीक है? ऐसे लिख सकता हूँ और c by 2 मैंने क्या निकाली थी? circum radius ठीक है? तो c by 2 की जगा मैं r लिख सकता हूँ capital r जो capital r क्या है मेरा? circum radius तो अगर मैं इसको इदर ले जाता हूँ तो small r plus capital r is equal to a plus b by 2 यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि मैं जो एक right angle triangle के अंदर inner radius और circum radius का जोड क्या होगा? a plus b by 2 इसके उपर आपको direct question भी पूछा जा सकता है आपसे पूछले सिदा का सिदा की कोई triangle दे दे आपको जिसके माली जे 12, 5, 13 triangle दे दिया आपको right angle triangle है ठीक है? और आपसे पूछ लिया कि इसकी inner radius का और circum radius का जोड क्या होगा? ठीक है? तो आप यहाँ पर बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं सिर्फ आपको यहाँ पे 12 प्लस 5 बटे 2 यानि की 17 बटे 2 आपका अंसर आ जाएगा नहीं तो अगर दूसरे तरीके से आप जाते तो आप इन radius अलग निकालते, circum radius निकालते, फिर उसको जोडते, ठीक है? तो यह चीज यह भी आपको question को छोटा करने में मदद करती है और साथ ही साथ यह चीज डारेक्ट भी पूछ ली जाती है ठीक है? तो यह चीज हमें याद रखनी है और मैंने आपको बताया था एक formula अगर हमें निकालना हो in center और circum center की बीच की distance को ठीक है? D distance है in center और circum center की बीच की तो इसका formula क्या था? 2 into r square minus r into r ठीक है? जहाँ पर capital r है हमारी circum radius और small r है हमारी in radius ठीक है? तो इस formula का यूज करके हम direct एक right angle triangle के अंदर या किसी भी ओर triangle के अंदर ठीक है? अगर हमें उसकी circum radius पता है और उसकी in radius पता है तो हम बड़ी असानी से उनके circum center और in center के बीच की distance को निकाल सकते हैं और अगर इसी question के अंदर हम से यह पूछ ले जाता हमें एक triangle given है जिसकी side है 12, 5 और 13 ठीक है? उसमें हमें question में पूछ लिया गया कि इसके in center और circum center के बीच की distance बताओ ठीक है? तो यह question आप खुद से कीजिए किवल आपको यहाँ पर value पूट करनी है ठीक है? इसका capital R निकालिए इसका small R निकालिए यानि कि इसका circum radius और इसकी in radius निकालिए और उसको पूट करके इन दोनों के बीच की distance निकालिए ठीक है students? अब एक question देखें बहुत ही अच्छा question है आपने का A B C B D median है यानि कि D क्या होगा midpoint होगा AC का ठीक है? मादी का क्या होती है? वर्ट एकस के सामने वाले के मद्देबिन्दू पर जाके मिलती है यानि कि D AC का midpoint है जहाँ पे AD बराबर मुझे 6 cm गिवन है AD के लिए 6 cm गिवन है और एंगल D B C बराबर 30 degree है D B C ये एंगल हमाएं 30 degree की वन है ठीक है? Find the area of the triangle अब मुझे इस triangle का area find करना है अब एक चीद देखिए याँ पर ये side बराबर ये side बराबर ये side होगी ठीक है? मैने आपको बता दिया पीछे और ये पूरा एंगल 60 degree है इतना 30 है तो ये कितना होगा? 60 degree ठीक है? और अगर ये side बराबर ये side है तो ये भी 60 degree होगा ठीक है? ये 60-60 बचे तो ये भी 60 होगा ठीक है students? यानि कि एक equilateral triangle है A D B अब ये 6 हैं तो ये भी 6 हैं तो ये भी 6 होगी क्योंकि equilateral triangle है ठीक है अब मुझे इस ट्राइंगल का एरिया निकालना है आप यहां पर चीज़ देखिए कि डी मीड़ पॉइंट है यानि कि डी बीडी लाइन जो है इस एबी सी ट्राइंगल को दो इक्वल एरिया में डिवाइड करती होगी ठीक है यह प्रोपेटी में आपको पीछे बत इक्विलेटल ट्राइंगल के एरिया का फूमला क्या होता है रूट थ्री अपॉन फोर ए स्कॉयर यहां पर एकी वैलियो में चैगी वन है यानि कि मैं इसको लिख सकता हूँ रूट थ्री अपॉन फोर गुणा 36 यह कटिया नो नो रूट तीन आ गया और इसका अगर मैं प्रबल करता हूं तो पूरे के पूरे ट्राइंगल का अरिया मुझे मिल जाएगा ABC का यानि ABC ट्राइंगल का अरिया क्या होगा 18 रूट थीन ठीक है तो हर चीज हमें पता होनी चैए ये कोशन को करने के लिए हमने यहाँ पे एक्क्विलेटल ट्राइंगल की चीज भी लगाई हमने मीडियन वाली प्रॉपर्टी भी लगाई और यह प्रॉपर्टी थिए थी कि अगर हमें एक मीडियन ड्रो करते हैं B से लेके सामने वाली hypotenuse पे तो ये इसको बिल्कुल बराबर पार्ट में डिवाइड करेगी और खुद BD की लेंद भी इसके हाफ होगी ठीक है तो इतनी सारी property को mix up करके हमने question बनाया और उसको हमने within two steps में खतम कर दिया ठीक है तो हर चीज़ का में पता होना चाहिए इसी लिए मैं कहता हूँ कि अलग-अलग तरीके question की हम practice करते हैं जितने questions की हम practice करते हैं उतना ही मारा mind का database बढ़ता चला जाता है और एक question को करने के कई कई तरीके हमारे दिमाग में आ सकते हैं ठीक है अगर आप इसको खुद से question को करने बैठे पिछले rule पढ़िके इसका solution ना दिखे कि मैंने कैसे किया केवल इस question को लिखिए और इसको खुद से करने question कीजिए एक आजा तरीका आपके अंदर से भी निकल के आएगा कि इस question को दूसरे तरीके से भी क्या आजा सकता था ठीक है students क्योंकि एक question करने के कई तरीके होता है geometry के अंदर अब अगला question देखिए triangle ABC which is a right angle triangle right angle at B यानि कि ABC एक triangle है जो की B पे right angle है ठीक है मैं इसको ऐसे बना सकता हूं A, B, C B पे मैंने right angle ले लिया CM and AN are medians ठीक है AN यानि कि N जो म अद्यबिन्दू होगा BC का ठीक है और CM दो माद दिकाए हमने बना ली और M जो मीड़ पॉइंट होगा AB का ठीक है find AN square plus CM square AN square plus CM square यानि कि इन दोनों माद दिकाओ यानि कि दोनों की दोनों medians के square का जोड हमें बताना है और option ये given है 5 बटे 2 AC square आपड सकते हैं ठीक है ये question IO question है और इससे जो हमारे relation निकल के आएगा वो हमारे बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है ठीक है तो देखते हैं अगर मैं इस साइड को A माल लूँ A B को तो ये A by 2 हो जाएगी और ये भी A by 2 हो जाएगी अगर इसको मैं B माल लूँ B C को तो ये B by 2 और ये B by 2 हो जाएगी ठीक है क्योंकि N midpoint होगा क्योंकि A N जो माद दिकाओ है median है और माद दिकाओ जो होती है सामने वाले साइड के midpoint पर आके मिलती है ठीक है अब इस triangle को देखिए M B C में इस triangle को देखिए ठीक है इसमें लंब क्या होगा ये A बटा दो और इसका base क्या होगा ये B और M C इसकी जो है hypotenuse है ठीक है तो मैं CM square यहां से क्या कह सकता हूँ कि इसका square याणने कि A square by 4 plus इसका square याणने कि B square ठीक है ये कह सकता हूँ और अगर अब मैं इस triangle में देखो ABN के अंदर तो AN square क्या होगा AN square होगा 이न payroll plus B N square AB square plus B N square A b कितनी है A square ठीक है और ये कितनी है B by 2 याणने कि B square by 4 इसका स्क्वाइर प्लस इसका स्क्वाइर बी एन का स्क्वाइर यानि अब इन दोनों का मैं जोड निकालना था तो इन दोनों का जोड अगर हम करें cm स्क्वाइर प्लस an स्क्वाइर बराबर a स्क्वाइर प्लस a स्क्वाइर को हम जोडते हैं क्या मिलता है हमें 5a2 by 4 और इन दोनों को जोडेंगे तो हमें क्या मिलेगा प्लस 5b2 by 4 ठीक है और अगर इस 5 by 4 को मैं बहार निकाल लो दोनों में से कोमल ले लू तो अंदर बचा मेरा a2 plus b2 a2 plus b2 अगर यह तीसरी वाली साइड सी है यानि कि a c तो a2 plus b2 a c2 के बराबर होगा ठीक है पाइटागोरस के अनुसार तो यह हो जाएगा हमारा a c2 ठीक है तो यानि कि मेरा जो b option है 5 by 4 a c2 यह मेरा correct answer होगा अब यहाँ पर हमें देखिए क्या relation मिला कि अगर दो मीडियन है हमारे पास m1 और m2 ठीक है तो इनके square का जोड किसके बराबर होता है hypotenuse के square के 5 by 4 ठीक है यह relation हमें याद रखना है यह बकुष्चन होगे के 4 ठीक है nawet अब आपको question हांपे ऐसे पूछ सकता है आपको कि विभल 2 मीडियन दे सकता है कि 2 डीइन एक रैट अंगल ट्र्राइंगल की जो की मीडियन कहां से निकलती है जो एंगल हमारे 90 डिग नहीं है हमारे निसों के डिकल यह ए अर और यहां से हमारी 2 median है, उनकी length हमें दे देगा और हमसे पूछेगा कि उस triangle की hypotenuse बताओ, ठीक है, या तो फिर हम आपे solve करने लग जाएंगे, यह वाला procedure जो हमने इसको prove करने के लिए लगा है, वो ही procedure हमें दुबारा लगाना पड़ेगा, लेकिन अगर हमें direct relationship याद है, इनके बीच में, दो medians के और hypotenuse के, तो हम इस formula का direct use करके उस question को solve कर सकते हैं, अगले चीज़, यह question भी आया हुआ है, मैंने cat के अंदर देखा था, कि हमें hypotenuse गिवन थी, एक median गिवन थी, और दूसरी median पूछ रखी थी, ठीक है, तो देखे, cat level के question में इतनी आसान बाते पूछ कर सकते हैं, अगर हमें यह relation याद है, तो हम आसानी से उस question को attempt कर सकते हैं, अब अगला question देखिए, ABC is an isocellus right angle triangle, देखे, right angle triangle भी है और isocellus भी है, isocellus यानि कि सम्धूई बाहू, यानि कि दो बुजाएं बराबर होंगी, दो साइड बराबर होंगी, isocellus triangle में होती है, त अब यह मारा right angle triangle बनता है, ठीक है, यह मैं आपको बता भी चुका हूँ, यानि कि अगर कोई सी दो साइड अगर बराबर हो सकती है, एक right angle triangle में, तो उसका lump और उसका आदार यानि कि perpendicular और base ही बराबर हो सकता है, ठीक है, उस case में क्या होगा फिर, मैं यह भी कह सकता हूँ, तो यह दोनों side बराबर हैं, तो यह दोनों angle बराबर होंगे, इनके सामने वाले angle, और इन दोनों का जोड़ नब्बह है, तो यानि कि यह भी 45 होगा, और यह भी 45 होगा, ठीक है, यह जी आपको द्यान रखनी है, अभी के लिए इसको मिटा जेता हूँ, और इसमें आगे बोला क्या गया है, I is the in-centre of the, I is the in-centre, in-centre बना लिया हमने I, ठीक है, इस area of triangle A, I, B is equal to 2 cm square, A, B, C, क्योंकि angle ABC में 90 degree given है, यानि कि B angle पर इसका 90 degree angle होगा, और A, I, B, यानि कि यह वाला triangle, इस triangle का हमें area given है, 2 cm square, find area of triangle A, I, C, इस triangle A, I, C, इसका area हमें find करना है, ठीक है, इसका given हमें 2 cm square, और इसका हमें find करना है, ठीक है फ्रेंड्स, अब इसमें एक चीज़ देखिए, इस type के triangle में आपको यह चीज हमेशा याद रखनी है, मैं इसको अलग से करके बता रहा हूँ, यह एक है, तो यह भी एक होगा, अगर मैं एक right angle iso-cellus triangle लेता हूँ, तो यानि अगर यह एक है, तो यह भी एक होगा, तो यह कितना होगा, root 2 होगा, ठीक है, अगर मैं इसके अंदर एक in circle draw करता हूँ, आई जिसका in center होगा, ठीक है, इस circle का center होगा आई, और यह जो आई होगा, इस triangle का in center होगा, और यहाँ से यह distance अगर मैं लूँ, इसकी in radius अगर लूँ, small arm 말 말 लेता हो, तो यहाँ पर परप्रेंडिकुलर होगी, इस बात मैंने आपको पीछे ही बतायाई थी, यहाँ पर यहे इसके परप्रेंडिकुलर होगी और यहां पर इसके भी यह perpendicular होगी ठीक है? मैं इसका नाम दे देता हूँ O, A, B, C तो अगर मैं इनको ऐसे जोइन कर दूँ A, I, B, I, और I, C को ऐसे जोइन कर दूँ ठीक है? और अब मुझे इनके area के ratio निकालने है area का ratio अगर में इनका निकालने चाहता हूँ तो मैं पहले लेता हूँ A, I, B ठीक है? दूसरा है B, I, C और तीसरा है A, I, C ठीक है? A, I, B का area क्या होगा? half into perpendicular into base यानि की half into R into 1 ठीक है? मैं इसको half into R लिख सकता हूँ ऐसे ही B, I, C का area कितना होगा? half into half into R into 1 इसका base भी 1 है ठीक है? तो ये भी half into R हो जाएगा और अगर मैं A, I, C का area लेने चलूँ तो यहाँ पर मुझे दिख रही है इस की इन रेडिस की R होगी तो half into R into root 2 ठीक है? half into R into root 2 half into R कट जाएगा तिनों में मेरे पास क्या बच जाएगा? एक-एक root दो यानि कि इनके area का ratio भी एक-एक और root दो होगा इन तिनों side का जो ratio था वो भी एक-एक root दो था इनके तिनों के area का यानि A, I, B, B, I, C और A, I, C इन तिनों के area का respective ratio 1 is to 1 is to root 2 ही होगा ठीक है? यह बार मैंने यह से निकाल दी यानि कि यह अगर 2 है तो यह भी 2 होगा और यह कितना होगा? 2 root 2 ठीक है? तो मैं इस concert direct लगा सकता था अगर यह relation मेरे को पहले से ही पता था कि इसका area अगर 2 है तो इसका area 2 root 2 होगा और इसका 2E होगा और अगर हमसे पूछ लेता इसका area देखे पूरे triangle का area क्या होगा? तो कितना होगा? 4 plus 2 root 2 ठीक है? तो इतनी असानी से हम यह questions कर सकते हैं अगर हमें यह कुछ properties का पता है ठीक है? और यह manage जो हमें करनी होती है गर पे करनी होती है यह चीज़े हमें exam के अंदर जाके नहीं निकालनी यह ratio हमें पहले से ही पता होना चीज़े था कि अगर एक isocellus right angle triangle है तो उसकी जो side होती है perpendicular base वो 1 is to 1 1 होगी तो जो हमारा hypotenuse से वो root 2 होगा और अगर हमारा eye in center है तो इन तीनो triangle का ratio भी हमारा एक-एक root 2 होगा ठीक है? अब अगला question देखिए if the perimeter of a isocellus right angle triangle is 21 cm ठीक है? perimeter यानि की perimap तीनो की तीनो साइड का जोड find the area of triangle हमें केवल perimeter का दे रखा है 21 cm और हमें इस triangle का area find करना है अब देखिए students इसे हम कैसे कर सकता है यह हमारा एक isocellus right angle triangle है जिसमें यह A है तो यह भी A होगी तो यह कितनी होगी root 2 A ठीक इसका perimeter कितना होगा अगर perimeter को मैं P लिखू ठीक है तो perimeter होगा इसका 2 A plus root 2 A ठीक है तीनो साइड का जोड अगर मैं A को common ले लू तो 2 plus root 2 बच्टता है मेरे पास बराबर P तो A की value मेरे पास निगल गया आती है half into A into A half into perpendicular into base ठीक है यानि half A square और A की value अगर मुझे पता है perimeter की form में बतो मैं इसको यहापे लिख सकता हूँ half into P square upon नीचे इसका square खोलेंगे तो क्या जाएगा 4 plus 2 और plus 4 root 2 ठीक है इसको जोड़ते हैं 4 और 6 हो जाएगा ठीक है और इसके आगे गुना करें तो P square upon 12 plus 8 root 2 ठीक है यह हमारा formula निकल के आ जाता है area का perimeter की form में ठीक है और हमें यह आपे perimeter given है P square की जगाँ अगर हम 21 का square रखते हैं तो हमारा हो जाएगा 441 upon 12 plus 8 root 2 ठीक है तो इस तरीके से हम इसका area find कर सकते है ठीक है और कुछ direct formula भी मारी यहां से निकलेंगे जिनको आपको याद रखने है मालीज़ मेरे पास एक right angle triangle है A, B, C ठीक है और यहाँ B से मैंने A, C के उपर एक lump यानि की perpendicular draw कर दिया BD BD A, C के उपर perpendicular है तो आप यहाँ पर एक चीद देखिए कि इस triangle का अगर मैं area निकालना चाहूँ A, B, C का तो मैं लिख सकता हूँ half into A, B into A, C half into A, B into B, C ठीक है lump गुणा आदार ठीक है और इसी तरीके से अगर मैं इस triangle के अंदर देखूँ अगर मैं A, C को base मानता हूँ ठीक है इस triangle को मैं गुमा के ऐसे देखूँ ठीक है, B को उपर लाके तो A, C हमारा base हो जाएगा और B, D हमारा lump हो जाएगा यानि कि मैं यह भी कह सकता हूँ कि इसके area half into B, D into A, C, B होगा ठीक है अगर half से half कर जाता है तो B, D की value कितने निकल के आती है A, B गुना B, C, बटे A, C, ठीक है यह formula आपको याद रखना है B, D की length direct पूछ दे जाती है एक right angle triangle आपको दे देगा कह देगा कि 12, 5, 13 का एक right angle triangle है B, C, हमने AC के ओपर एक perpendicular डाल दिया, तो इस perpendicular की length बताओ ठीक है, उसको हम direct निकाल सकते है A, B, गुना, B, C, बटे AC करके, ठीक है एक formula आपको यह हो गया अब एक चीज़ अगली देखिए अगर यह angle मैं theta मानता हूँ यह angle 90 है, तो यह कितना बचेगा 90 माइनस theta ठीक है, अब इस triangle के अंदर अगर मैं देखू 10 theta कितना होगा इस triangle के अंदर B, D, C के अंदर 10 theta क्या होगा, theta के सामने वाली साइड जो होगी, वो इसका लंब होगी और जो theta से लगी होई साइड है, यह dc यह इसका आदार होगी क्योंकि यह angle 90 degree है ठीक है, और यह hypotenuse होगा bc तो यानि कि 10 theta बराबर क्या निकल काएगा BD upon dc ठीक है, और ऐसे ही अगर मैं इस triangle के अंदर 10 90 minus theta लगाऊं 10 90 minus theta की value कितनी होगी BD upon dA ठीक है, ठीक है, इस 10 90 minus theta को मैं लिख सकता हूँ 4 theta ठीक है, और अगर मैं इन दोन equation की गुना करूँ आपस में 10 theta गुना, 4 theta यह तो 1 हो जाएगा और इधर हो जाएगा BD square upon AD into dc ठीक है, यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि BD square बराबर AD गुना dc होगा, ठीक है, एक हमारे पास identity यह निकल के आती है कि एक right angle triangle के अंदर अगर BD lump है hypotenuse यानि की AC के उपर तो BD का square होगा AD गुना dc, ठीक है अब अगली चीछी देखिए अगर BD C triangle के अंदर मैं cos theta देखू क्या होगा cos theta क्या होगा इसके अंदर, base upon hypotenuse होता है cos theta तो अगर यह एंगल theta है, तो base क्या होगा dc और hypotenuse होगी bc ठीक है और अगर मैं इस पूरे triangle के अंदर देखू a, b, c triangle के अंदर तो cos theta क्या होगा, base upon hypotenuse यानि की bc upon ac ठीक है, यह दोनों की दोनों cos theta की value होगी तो इन दोनों को हम बराबर लिख सकते हैं, तो जब मैं इन दोनों को बराबर लिखूँगा और cross multiplication करूँगा, तो मेरे पास निकल के आएगा bc square is equal to c d into ac ठीक है, यह बहुत important expression है, सिदा का सिदा कोशन इसके उपर बन सकता है अगर आप से पूछ लिया जाए कि c d क्या होगी, तो c d बराबर आप कह सकते हैं bc square upon ac ठीक है, इसके उपर question भी करकर देखेंगे हम अभी, यानि कि c d का आमे direct formula मिलीगा, c d का formula क्या होता है, bc square जो से लगी होई side, c d से upon hypotenuse, ठीक है bc square upon hypotenuse ऐसे ही, अगर मुझे निकालना हो formula ad का तो स्वीम चीज़ यहापे भी करेंगे, यहापे भी एक बर cos theta लगाएंगे, इस वाले angle के साथ, इस triangle के अंदर और इस पूरे बड़े वाले triangle के अंदर हमारे पास direct यह निकल के आएगा इस से लगी हो इस side यह थी और इस से लगी हो इस side यह a b है तो यहापे हो जाएगा a b square upon hypotenuse a c, ठीक है तो दोनों के हमें formula मिल गए c d का मिल गया हमें bc square upon a c और a d का मिल गया हमें a b square upon a c, ठीक है अब अगर मैं कहूं कि अगर मुझे ratio निकालना हो a d का और c d का a d upon c d मुझे अगर निकालना हो, तो मैं a d की value और c d की value रख दू, a c से a c cut जाएगा, मेरे पास आ जाएगा a b square upon b c square यह question भी पूचे जा चुका है, ठीक है कि अगर एक right angle triangle के अंदर a b c है, जो हमारा right angle triangle है b d perpendicular है सामने वाली hypotenuse पे तो b d upon d c का ratio क्या होगा, a b square upon b c square, ठीक है अब एक चीज और मैंने आपको बताई थी कि एक अगर triangle है हमारे पास इस triangle में अगर इस point से मैं सामने वाले base के ऊपर एक line कीचू, जो इसको a ratio b में divide करती हो, तो यह जो area होंगे, यह वाला area और यह वाला area यह भी a ratio b में divide हो जाएंगे, ठीक है, यह बात बताई थी, तो यानि कि मैं यह कह सकता हूँ, इस triangle के अंदर कि अगर इसका area a1 है, और इस triangle का area a2 है, इसका a1 है, इसका a2 है तो a1 upon a2 क्या होगा? a d upon dc ठीक है? और जो a d upon dc है, वो किसके बराबर है? a b square upon b c square ठीक है? तो यानि कि मैं यह कह सकता हूँ कि इस triangle का area और इस triangle का area इन दोनों का ratio a b square upon b c square होगा ठीक है? इसके उपर आपको question भी पूछा जा सकता है, question ऐसे बन गया सकता है कि एक right angle triangle है, जिसकी side है माली जीए, 12 5 और 13, ठीक है? यह 12, 5 है तो 13 होगी, ट्रिपलेट है और आपसे कह दिया कि बताओ कि इस triangle a b a d b a d b का area क्या होगा ठीक है? जबकि आपको केवली 3 side given है और b d आपको given है कि यहाँ पर perpendicular है तो इस case में आप क्या कम करेंगे? पहले तो एक बाद पूरे triangle का area आप निकाल सकते हैं बड़े असानी से perpendicular और base आपको दोनों given है half into 12 into 5 यानि कि 6,5 30 cm square तो इस पूरे triangle का area आजाएगा ठीक है? अब इस पूरे area का अगर मैं a1 निकालना है मुझे यहाँ पर यह वाला area निकालना है तो इसका और इसका area का ratio क्या होगा? a b square upon b c square यानि कि 144 upon 25 ठीक है? a1 upon a2 का ratio यही तो होगा अगर यह 12 और 5 है इन दोनों का square के बराबर ठीक है? यह हमने देखा है यह से तो यह 144 होगा और यह 25 होगा ठीक है? और हमें a1 निकालना है तो यह कितना निकल जाएगा 144 upon इन दोनों का जोड 169 गुना 30 तो यह हमारा area हो जाएगा a1 का अगर हमसे पूछता कि a2 का एरिया क्या होगा तो वह कितना हो जाता हमारा? 25 बटे 169 into 30 ठीक है? तो इस तरीके से हम इस identity का यूज करके इन ratios का यूज करके हम बहुत असानी से questions को solve कर सकते है राइट अंगल ट्राइंगल के ऊपर हमें पहली property याद रखनी है कि CD का formula क्या होगा? CD बराबर होता है BC square upon AC AD होता है AB square upon AC ठीक है? AD और DC का जो ratio होता है AB square upon BC square और इन दोनों जो triangle बनते हैं ये बीच में दो triangle बने A1 और A2 अगर A1 और A2 इन दोनों का area है तो A1 upon A2 होगा AB square upon BC square ठीक है students? आगे question देखते हैं इन्हे triangle ABC right angle at B यानि कि ABC हमारे पास triangle है जो कि B पे right angle है यानि कि angle B 90 degree होगा ये A, ये C ठीक है? AB बराबर 9 cm AC बराबर 15 cm ठीक है? और हमें का गया कि BD जो है perpendicular है AC पे यानि कि point D होगा और ये perpendicular है ठीक है? और हमसे पूचा गया है कि AD की length क्या होगी? बड़ी इसली हम find कर सकते हैं, पीछे मैंने आपको इसका direct formula बताया लेकिन उसके साथ साथ एक चीज़ यहां पे मैं आपको और बता देता हूँ, देखिए ये 9 है ये 15 है, ठीक है? तीसरी वाली side करता हूँ, तो 9, 12 और 15, ये भी triplet होगे, ठीक है? तो 9, 15, 12 कुछ लोग यहां पे calculation करने अगर लग जाएंगे तो वो time waste कर देंगे तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर हमें 3, 4, 5 के multiple दिखा देते हैं तो हम triplet को बड़ी असानी से find कर सकते हैं, उसके साथ साथ, 3, 4, 5 triplet की in radius होती है एक, तो गुना 2 करी है, तो इसकी in radius कितनी होगी? 2 और 3 की गुना करी है, तो in radius होगी? 3, ठीक है? तो ये चीज़ भी हम direct निकाल सकते हैं, हमें एक exam के अंदर अलग से निकालने की जरूत नहीं है ठीक है? तो यहाँ पर हमें AD निकालना था, तो AD को बड़ी इजली निकाल सकते हैं X बराबर कितना होगा? AB square upon AC, यानि कि 9, 8, upon 15, ये हमारी AD आ जाएगी ठीक है students, इसको आगे solve कर सकते हैं, 300 और कर जाएगा अब एक और चीज़ देखते हैं, बहुत important चीज़ है, ठीक है? अगर हमें पता होता है, तो हम question को बड़ी इजली कर सकते हैं और अगर हमें नहीं पता, तो question हमसे वहाँ पे निकलना मुश्किल हो जाएगा हमें एक right angle triangle given है, और इसके अंदर एक square है इस तरीके से ठीक है? यह A, B, C, D, हमें एक square given है, एक triangle P, Q, R के अंदर ठीक है? एंगल जो Q है वो 90 डिगरी पे है, ठीक है? एक square S के अंदर यह जो DC है, इस square के एक side, यह इसकी hypotenuse पे है, ठीक है? और हमें इसमें given दे दिये, माली जी यह दे दिया, हमें इसकी लेंद दे दी X, CR की length, ठीक है? और इस PD की length दे दिया हमें Y, इतना data हमें दे दिया, और हमसे पूछ लिया कि बताओ, इस square का area क्या होगा, यह question पूछा जा चुका है, ठीक है? मैं आपको इसको एक general term में निकाल के बता रहा हूँ, X और Y की form में, उसके बाद अगर आपको X और Y की कोई value भी देता है, तो आप इस question को directly find कर सकते हैं, देखिए, यह angle अगर theta है, यह angle 90 है, तो यह angle कितना होगा, 90 मानिस theta, ठीक है? और यह चीज़ हमने पीछे भी करी थी, अगर मैं यहां से 10 theta निकाल लूँ, इस square की side हम A माल लेते हैं, तो यह भी A होगी, यह भी A होगी, और यह भी A होगी, ठीक है? यहां से 10 theta क्या होगा, BC triangle के अंदर, BC R triangle के अंदर, 10 theta बराबर होगा, A upon X, ठीक है? इस वाले triangle के अंदर देखिए, PDA के अंदर, यहां से 10 90 मानिस theta कितना होगा, A upon Y, इस 10 90 मानिस theta को मैं co theta लिख सकता हूँ, अगर मैं दोन equation की गुना करता हूँ, 10 theta गुना, co theta, यह A हो जाएगा, और इधर हो जाएगा, A square upon X, Y, ठीक है? अब देखिए, मुझे क्या निकालना था? मुझे इस square का area निकालना था, जिसकी side थी A, तो इसका area क्या हो मेरी कितनी आ गई? X, Y, ठीक है? तो यानि कि मुझे यहाँ पर अगर value कोई और भी गिवन होती, मुझे यह गिवन होती कि यह 13 है, और यह 11 है, और बताओ कि इस square का area क्या होगा, तो 13 गुना 11, इस cancer आ जाएगा, और अगर मैं से यह पूछ लेता कि इस square की side कितनी होगी, त इस square की side हमने क्या मानी है? A, तो A बराबर हो जाती, under root X गुना Y, ठीक है students, एक तो यह type हो गया, जब आपको इस तरीके से दो side given हो, एक दूसरे तरीके से भी question पूछा जा सकता है, यह चीज है, हमें given यह figure है, ठीक है? यह side, square, right angle triangle के अंदर, और हमें इसका area निकालना है, लेकिन अब की बार हमें यह, जो हमें CR और PD पता था, अब की बार हमें इनी पता, हमें लेकिन A, B, C, यानि कि हमें तीनों की तीनों side पता है, PQ पता है, QR पता है, और PR पता है, यहां पर PQ की line है small A, QR की line था small A तो हमने इसकी लेंट मान रखिया तो इसको माल लीजिए फिर इसको P अटा लीजिए ठीक है इसको P माल लीजिए small P ठीक है square जो है अंदर इसकी जो लेंट है वो small P है 4 होगी 4 साइड की तो ये वाली होगी small A, ये small B और ये small C, hypotenuse ठीक है, क्योंकि ये हमारे एक standard formula बनता है अगर इस form में हम याद रखते हैं तो हम थोड़े confused नहीं होंगे, ठीक है तो A ये लेंट है, B ये लेंट है और C ये लेंट है और हमें इस square की side निकालनी है, ठीक है तो side का हमारे पास इस case में एक direct formula होता है P बराबर A, B, C upon A square plus B square plus AB ये भी हम इसी तरीके से solve करके निकालेंगे 10 और quote लगा के, लेकिन मैं आपको इस direct formula बता रहा हूँ ताकि आप इसको याद कर लीजिए ठीक है, proof ऐसे ही हो जाएगा लेकिन आखनी हमें करना क्या है, इस formula को याद करना है तो किस तरीके से हम साइड निकालते हैं तो यहाँ पर जब हमारी P निकल जाएगी, यानि इसी square की साइड निकल जाएगी ABC का यूज करके उसके बाद हम फिर इसका area भी बड़ी इजली फाइंड कर सकते हैं यानि कि अगर आपको ABC की value गिवन हो, कोई triangle गिवन हो, तीन, चार, पांच का गिवन हो, यह तीन है, यह चार है, और यह पांच है ठीक है? और इसके अंदर ऐसे ही square बना हुआ है तो बताओ कि इस square का area क्या होगा, इस question को आप खुद से solve कीजिए एक ही square के side निकालिए, यह वो formula put करके, और उसके बाद फिर इसका area निकालिए, ठीक है? अब अगली चीछ देखे, अगर आपको right angle triangle के अंदर square इस तरीके से गिवन हो, जहाँ पर उसकी जो एक vertex है, वो हमारे triangle के 90 degree वाला vertex है, बिल्कुल उस पे coincide हो, और इसकी यह दो दो line है, square की, वो हमारी triangle की दो line के उपर हो, ठीक है? तो इस case में और जो दूसरे वाला vertex जो बच गया, वो हमारा hypotenuse के उपर है, तो इस case में फिर हम इस square का area कैसे निकाल सकते हैं, इस side कैसे निकाल सकते हैं, माल लिजी इस square की side जो है P है, तो यह भी P होगी, यह भी P होगी और यह भी P होगी, ठीक है? small p मैं मान रहा हूँ, इ इस length को मैं माल लेता हूँ, small b, ठीक है? यह P है, यह B है पूरी, तो यह कितनी बची, B-P, ठीक है? इसी जरीके से यह वाली कितनी बचेगी, A-P, A- small p, ठीक है? अब अगर angle यह वाला theta है, तो 10 theta की value क्या होगी इस triangle के अंदर? P upon B-P, ठीक है? और अगर इस triangle के अंदर में, यह 90 minus theta होगा, अगर यह वाला theta है, यह 90 है, तो 90 minus theta बचा, तो quote, यहां से वो ही है, आपको 10 90 minus theta है, जो आके जाके आज आएगा quote theta, उसकी value क्या होगी? P upon A-P, ठीक है? अब वो ही हम जो पहले करते थे, कि दोनों की हम गुना करेंगे, दोनों equation की, तो एक बराबर, P upon B-P, गुना, P upon A-P, ठीक है friends, अब देखिए, जब हम इसकी आपस में गुना कर देते हैं, तो P square बराबर आ जाएगा, B-P, गुना, A-P, अंदर गुना कीजिए, A-B, और आगे होगी फिर, P-B-P, माइनस A-P, प्लस P square, ठीक है, इदर यह P square है, इस P square से P square कट जाएगा, ठीक है, और इस A-B को इदर ले जाएगे, A-B को A रखी है, इसको इनको इदर ले का आजाएगे, ठीक है, B-P minus A-P, ठीक है, इसमें से P जब को मना आजाएगा, तो अंदर क्या बचेगा, यह दोनों के दोनों माइनस हैएगे, तो जड़ा के दोनों प्लस हो जाएगे, ठीक है, तो अंदर बचेगा, A plus B, बराबर A- जानी कि मैं यहापे कहा सकता हूँ कि P की वैल्यू कितनी हो जाएगी, A-B upon A plus B, ठीक है, तो इस तरीके से अगर अगर मेरे को फिगर की वान है, और यह दो साइड मेरे को पता है, A और B, A है मारी AB, और B है हमारी BC, तो इस स्क्वार की साइड हम बड़ी इसली निकाल सकते ह है, A-B upon A plus B करके, ठीक है, और इस साइड पता लग जाएगी, तो फिर इस स्क्वार का एरिया भी वड़ी असानी से निकाल सकते है, ठीक है, घर पे एक कोशन इसी तरीके का कीजिए, माल लीजिए यह जो स्क्वार था, यह जो राइट एंगल ट्रेंगल है, इसकी साइड ह पांच, यह वाली है 12, B C, और यह वाली है 13, ठीक है, 13 ही होगी जब यह 5 अरइवार बारा हो गई, और इसके अंदर इसी तरीके से स्क्वार बना हुआहा है, और इस स्क्वार का आपको एडिया फाइंड करने है, ठीक है, तो यह आपका home work है, तो इस्टुडेंट्स आज क लेक्षर में इतना ही आज का लेक्षर वैसे भी काफी बड़ा हो चुका है और जो कुछ इसके कंसेप्ट बचते हैं एक दो और अगले लेक्षर में ट्रैंगल को खता मी कर दें क्योंकि बहुत सारी चीजे हमने कवर कर लिया एक दो चीजे बच्ची है उनको मैं देखता हू वह सारी की सारी किताब उठाके देखने पड़ेगी एक बार कुछन उठाके देखने पड़ेगी कोई चीज रहतों नहीं गई तो वह सभी की सभी चीजे आपको नेक्स लेक्षर में पढ़ा दी जाएगी थोड़ा सा इसका भी पार्ट बचा है राइट एंगल ट्रैंगल टाइबंकी सिव चाहिए तो इस तरीके से आपके लीए जो it斯 on कर रहा हुं उनका प्रोपोशन इस तरीके से रख रखाए कि इन्युक्र हे पूरा उजाए और उगाक वा इक्जाम से पहलेया पूरा गरहा देश्वां एग्जाम से तो थेंक्यू और है psychologists